लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें तुम्हें समझ में नहीं आता? मैं राहुल नहीं सतीश हो अच्छा, तो तु हमें यहां यह बताने आया है कि तु राहुल नहीं सतीश है मैं आप लोगों से सिर्फ यह कहने आया हूँ कि आप लोग प्लीज, प्लीज मेरी जिंदगी से दूर रहिए मेरी पत्नी, मेरी पत्नी श्वेता को मुझ पर यकीन ही आप लोगों की वज़े से मेरी जिंदगी नर्क बन गई है अच्छा, तेरी जिंदगी नर्ग बन गई है, इस बात की तुझे बहुत तकलीफ है और तुने जो हमारे घर परिवार की जिंदगी को नर्ग बना रखाया है, वो कुछ नहीं मेरी बेटी की जिंदगी को परबाद कर रखाया है, वो कुछ नहीं तो इसके लिए मैं जिम्मेदार नही हूँ अच्छा, ब نہ से मेतार नहीं है क्या कर रहे हाँ अपी तो रहेखा की तु म्हें रहेखा कि तु राह लोजे ही, सतीश है मैं सतीश हूँ सतीश जैस कि बहुत है ७ाist अब, अब भार क्यो रहे है एक डे तर्ञ पर आप जूसे हुआ। कि पांग का सुन्दूर ये भी शूट है?---- यह मंगलसूद ये भी शूट है! तो इसके लए मैं ही जिम्मेदार का हूँ! कर दोह कर दो कर दो किया भगाड़ा हम उसके सामने बड़े प्यार से उसके हाथ पाँ जोडते रहें और वो हमारे सब्रकाई मुतिहान लेता रहा है उसे मारने से भी क्या हो जाता बाबुजी तो क्या हम अपनी बेटी को खून के आशू रोने दे उसे सजा तो मिलनी ही चाहिए थी बाबुजी उसे सजा ना आप दे सकते हैं ना हम उसके किये की सजा तो उसे भगवान देंगे भगवान भी तो आखे मुदे बैठा है भावी ऐसा नहीं है तृप्ति उपर वाला सब देखता है उसे यहां आया देखकर मुझे लगा कि भगवान ने उसे सत्वुद्धी दिये वो अप पे शर्प रहीगा तृप्ति अब तो तुम्हें यकीन हो गया ना कि राहुल को तुम्हारी कोई परवान है उसके साथ अब कोई भी रिष्टा जोड़ना तुम्हारा अपना अपमान है एक पत्नी के रहते हुए उसने दूसरी शादी करने की हिम्मत कैसे कि अगर उसे त्रिप्ती से कोई शिकायत थी तो हमें आके बताता उसे तलाग दे देता लेकिन ये तो धोकेबाजी है बीमानी है उसन और कमजोर लोग ऐसा ही करते हैं बाबुजी उसे किसी बात का ख्याल नहीं रहा अपने आपको जुटलाता रहा चालवास कहीगा जब वो ये मानने को तयार ही नहीं कि वो राहुल है जब इसे त्रिप्ती के आसू उसकी तड़प ही नहीं दिखाई देती तो फिर उसे रिष्टा जोड़कर क्या हासल होगा हमने उसे अनाज समझ कर उसे अपने घर में साहरा दिया त्रिप्ती ने उसे अपनी जिंदिगी सौंग दी और वो धोके बास बाबुजी अब हमें गुसा छोड़कर ये सोचना चाहिए कि आगे क्या किया चाहिए राहुल से तो कोई भी उमीद लगाना हैं से अपने आपको धोका देना है हम और हमारे समाज के लोग शादी के बंधन को एक पवित्र बंधन मांते हैं और इसने इस बंधन की लाज भी नहीं रखी हमारी परमपराएं हमारी आस्था और हमारी भावनाओं का इसने मजाग उड़ाया है ना जाने जीवन में और क्या-क्या देखना पाकी है Satish? ये क्या हुआ Satish? ये चोट कैसे लगी तुम्हे? Satish मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ, ये चोट कैसे लगी तुम्हे? ये सब तुम्हारी वज़े से हुआ है मेरी वज़े से? मैंने क्या किया? तू भी कहते रेती थी? क्यो नहीं घाते है? क्यो नहीं जाते? यह सब तंभारे कया नतीजाया? हड़い मुंभाही, तुम खुद गये? इसमें में जीमीदार कहा से हो कई? अचा बतावा, यह चोट अवा मेपल है श्वेता, जब तुम्हारा मेरा कोई लेना देना नहीं है, कोई रिष्टा नहीं है, तो यह जूटी हमदर्दी क्यों दिखाती है? बताओ ना सतीश वह स्कूटर से टकड़ा गया था आंखे बंद करके चल गया थे क्या? अरे अगर ऐसे ही चलोगे तो चोटी लगेगी ना? जो पिष्टी रहोंगी गया था जो जो लो अरम में दो क्यों आपके रहूंगी हें अज दो देशितर की छिए तो प्रहुए रातर एकिसके नाम ती आझ कुबारती रहोगी तो मा मुझे कुछ समझ नहीं आरहा समझने तु पढ़े गई मेता तुम्हारे आगे पहार सी जिंदगी पढ़ी है इस तरह कैसे घुज़े की मा मुझे समझ नहीं आरहा कि राहुल को अगर मुझे धोका देना था तो अपने आप को जुटला क्यों रहा है क्योंकि वो ठग था इन लोगों की जिंदगी जूट और परेद के बिना कट्री ही लिए वो जब यहां आया था तो अभी वो कह रहा था कि वो सतीश है राहूल नहीं अगर वो मान भी लेता कि वो दाहूल है तो क्या तुम उसे स्मेकार लेती है जान भूच के द्धोका नहीं ख़या जाता है लेकि दाहूल ने कितनी आसानी से सब कुछ भूला दिया मा मैं ने उसके लिए क्या नहीं किया जब भी उसने पैसे मागे सबसे लड़ जगड़कर दिलवाए फिर भी वो स्वार्थी था उसे तुमारी जिन्दगी से कोई लेना देना नहीं था मां कभी-कभी दिल करता है कि उसे इतनी आसानी से नचोड़। अगर खुछ सजा नहीं दे सकते तो कानों से दिलवाई फिर लगता है कि जिसे इतना प्यार किया अपना सब जाओ और एक नहीं जिन्दगी की शुरुवात करो हर रात के बाद एक नहीं सुभा होती है वालत अपनों बोलते क्यों नहीं क्या रखते हो क्यू लायों मजे या पर बोलो जवाब क्यों इतने दो किसे वेजए तुमोगे यापर तुम तुम यहां क्या करने आया हो मैं आप से पूछना आप कि मांसी कहा है ये सवाल तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए वहाँ ऑब जो इनसान खुद भीला कर मांसी को यहां से ले गया, वो मुझे से पुछ रहा है कि मांसी कहा है? जी है वहा dict, पि्सक्रम्सी को लेकर गया था, कि मांसी अर्व वहाँ नहीं है, नहीं है, क्या मतलब? मतलब उसुत उप़े सही गायब है, मैं उसका फोन मिला रहा हूँ लेकिन फोन नहीं रग रहा हूँ वहाँ टेंशन में हूँ तुम यहाँ आकर मुझे टेंशन दे रहे हो जब तुमने अपने जहल बल से उसे अपनी और खीची लिया है तो फिर उसकी सारी जिम्मदारी तुम पर है जाओ, दूंड़ो उसे, पता लगाओ कि वो है कहाँ हर जगा पता लगाने के बाद ही मैं यहाँ पर आया हूँ क्योंकि वो आप ही हैं जिसे कते ही यह पसंद नहीं था कि मांसी मेरे साथ मेरे घर मेरे रहे अब प्लीज उसे छिपाये मत, उसे मेरे सामने लेकर आईए मैंने, मैंने मांसी को छिपाया है कहीं तुम पागल तो नहीं हो गया अगर मैं चाहती, तो उसी दिन मांसी के कान पकड़कर उसे यहाँ ले आती और तुम कुछ नहीं कर पाते तो फिर आपने ऐसा क्यों नहीं किया सिर्फ इसलिए कि वो अब बच्ची नहीं रही अपना अच्छा बुरा वो खुद समझती है मैं उसमें दखल नहीं देना चाहती क्या सच में आप नहीं जानती कि वो कहां गई है अगर पता होता तो क्या मैं बताती नहीं अगर मेरी बेहन को कुछ हुआ न तो याद रखना प्रशांत मोदी तुम उसे यहां से लेकर गए थे और उसके अच्छे बुरे की जिम्मदारी तुम पर है कर दो कि अच्छे की जानती कि तुम पर है निशाथ, निशाथ, गजब हो गया, क्यों हो गया, मांसी कहीं गायब हो गई है, गायब हो गया, तुम्हें किसे बताया, वो जिस लड़के प्रशान के साथ रह रहे है, वो उसे ढूणने ही हाँ आया था, कह रहा था कि सुभै से कहीं गई हुई है, और अभी तक नहीं इन सब की वज़ें सिर्फ तो, मैंने क्या किया इनिशान, तुमने क्या किया, अरे तुम्हें उसे इस घर से जानी नहीं देना चाहिए, तुम तो ऐसे कह रहे हो, जैसे इस घर में मेरा हुकम चलता है, आज तक तो मुझे इतना भी अधिकार नहीं मिला, कि मैं किसी चीज अपना फैसला से ना सको, पुर्मिला, तुम यह क्या कह रही हो, तुमने आज तक जो चाहा उस पर किसी ने घर में आतराज किया, हाँ, लेकिन मानसी के यहां रहने पर सब को आतराज है, किसी को भी यह बात पसंद नहीं थी, कि मानसी यहां रह रहे है, तुम मैं अकेली क् सकती हो, काम करो, जाओ, उसे ढूंडो, पता करो कहा है वो, इस लड़की की वज़े से, हमेशा कोई न कोई परिशानी होती ही है, जाहे वो यहां रहे, या फिर कहीं और, अरे भाई, हो सकता है, वो अपनी मर्जी से, किसी काम से गई होगी, दिशान, वो सुबह से घर से न समझ में नहीं आ रहा, दिमाग में तरह तरह के खयाल आ रहे है, कहीं उसका कोई आक्सिडेट, या फिर, किसी ने उसे किटनैप तो नहीं कर लिया, अरे उसकी किस से दुश्मनी है भाई, और उसे कोई क्यों किटनैप करेगा बला, शेहर में, रोज कोई ना कोई हाथसा हो किसी ने अकेली लड़की समझ कर, मुझे तो बहुर टेंशन हो रही है, और मिला, अब यूँ ही कुछ भी सोचना शुरू मत कर दो, इंतजार करो, वह आ जाएगा, और कितना इंतजार करें निशान्त, सुबह के निकली लड़की रात के दस बज रहे है, मुझे तो लगता वरे मिलाइक, इस शहर में सिर्फ एक आदमी ऐसा है, दो हमें परेशान करने के लिए ऐसी ओची और खटी अहरकत कर सकता है कौन है हो तीवारी? मदन तीवारी अदे हैंhead इसन अधिसे क्या हरकत कर सकते हैं मदन तीवारी नाम है मारे एक तिवारी सब भारी बस यहां बैठे बैठे अपने मूझ से उस्ताधी दिखाते रहो कोई तुमसे डरने वाला नहीं अरे हम ठोकट में ना किसी को डराते नहीं है डराने जबी कीमत लेते हैं अलम पता नहीं इस शहर में आकर कौन से पिन नई पहचान बना ली कोई हमसे पूछे तो हम बताएं कि कौन हो तुम कौन है हम या थे मेरी कंगी करके चोटी बनाया करते थे भूल गया सब ने चुटी हम ऐसा करते थे और वहां अमारे पसंद थी शोक था अमारा तुपांगे तुमारा शोक तुमारी पसंद मर्या जब हमको पता यह चला कि तुश लायक नहीं है तो हमने सब छोड दिया वै बना था लडब पन थी अकल नहीं थी का करना चाहिए का नहीं वर्ना हम क्या यह सब चोटी है यह सब फानतुगीरी अ बदरिया, दर्वाजा खोल मांशी को मैंने छिपा रख कोई है? कोई जवाब क्यों नहीं देता? क्यों लायो मुझे यहाँ पर? किसे बेजा है? कौन? कौन है? जवाब क्यों नहीं देते? क्यों लायो मुझे यहाँ पर? मोलो प्लिस चोड़ो चादे दो मुझे प्लिस तो प्लिस तोड़। झाल झाल